इस घरेलो नुस्खे का एक चम्मच आपकी बढ़ती हुई चरबी को खतम कर देगा चाहे आपके शरीर में कही पर भी फैट है कमर में फैट हो, आपकी जांगों में फैट हो या आपकी बाजों में फैट हो ये सारे फैट को बहुती बढ़िया तरीके से पिकला देगा, खतम करतेगा तो चलिए जान लेते हैं इसको बनाना कैसे है और लेने का क्या सही तरीका है इसके लिए सबसे पहले चाहिए हमें अद्रक, इतना पूरा साइस का क्योंकि हम इसको बना कर स्टोर करना है तो अब इसको अच्छे से हम छिल लेंगे और छिलने के बाद इसको ग्राइंड करेंगे तो मैं यहाँ पर छिल लेती हूँ इसको छिलने के बाद मैंने छोटे-छोटे टुक्रों में कट कर लिया है क्योंकि अब हम इसको ग्राइंड करेंगे आप दो भी लीजेगा अक्षे से क्योंकि सारी डर्स निकल जाएगी अब मैं इसको ग्राइंड कर लेती हूँ अब इसको बावल में ट्रांस्टर कर लेंगे आप यह धियान रखे का कि जब भी कोई ऐसी चीज आप ग्राइंड करते हैं तो कांच के बरतन में हमेशा स्टोर करें फ्रिज में मैं इसको ग्राइंड करते राइम थोड़ा साथ में पानी आट किया था इसको इसली आप 15-20 द बादी आपको कुछ खाना है अब बायो स्लीम आपके लिए तनी एफेक्टिव क्यों है और मैं आपको लेने के लिए क्यों बोल रही हूं क्योंकि यह हमारे जिद्धी फैट को तोड़ती है इसमें गार सीनिया कंबोजिया होता है जो हमारे कॉलिस्ट्रॉल को भी खतम करत है और हमारी जमा हुआ चर्भी जो होती है जो हम बहुत कुछ करते हैं फिर भी वो पिखलती नहीं एक्सराइस के बाद भी वो कम नहीं होती उसको यह मेल्ट करने का काम करता है साथ में है ग्रीन कॉफी एस्ट्राक्ट जो आपके डाइडेशन को बूस्ट करता है और आप जो एक्स्ट्राइविंग होती थी ना हर थोड़े बाद आपको भूख लगती थी वो भूख लगनी बंध हो जाएगी क्योंकि आपकी एक्स्ट्राइविंग को कंट्रोल करता है अब बात करेते हैं अपनी सेकिंड चीज के बारे में कि इसको कैसी लेना है याई अद्रक जिंजर को पीसा है, इसको इल्टेक किस टाइम पे काना है वो जानना बहत जरूरी है हमने रात को खाना खाया आट से नौके बीच में या माकसिमम आट बे तक आप डिनर का लीजे उसके बाद हमें इसका ये एक चमच सर्दियों में लेना है क्योंकि अद्रक गरम होती है आप देख सकते हैं इतनी कॉंटिटी एनफ है इससे जादा मत तीजेगा ये हमने एक चमच अद्रक लेना है उसके बाद हम इसमें आड करेंगे हनी अगर आपको डाइबटीज है तो आप हनी की जगा आप मीमबू ले सकते हैं विकास लेमन जो है वो भी आपके फैट को कट करता है और हनी भी आपके फैट को कट करने के साथ आपकी स्किन पर ग्लो ले आता है और साथ में जिनके body acidic है वो lemon का इस्तमाल तो बिल्कुल भी ना करें क्योंकि इससे acid बहुत जादा बनता है अब इसमें मैं add करूँगी गरम पानी, गरम पानी कौन सा? लुक वाउम वाटर, जादा गरम नहीं आपको इसको इससे mix कले ना है mix करने के time में आपने एक बाद कर ध्यान रखना है जब आप इस तरह के एक bottle रखेंगे तो आपको बहुत गरम पानी नहीं, हलका कोसा रखना है room temperature, वादब आपको ठंडा फील ना हो, गरम हो, लेकिन उबलता हुआ ना हो क्योंकि honey add करा नहीं, तो honey poison बन जाएगा, लेकिन अगर आप इसमें नीम्बू आट करें, honey skip कर रहे हैं तो आप इसमें बिल्कुल बॉल पानी डालें, क्योंकि जतना गरम पीएंगे, चाहें कितना उतना ही आपके ये fat को जल्दी कट करेगा अगर आप इसे रोजाना रात को सोने से पहले daily पीएंगे ना, तो इसमें है अद्रग जो आपके digestion को boost करेगी, instant जो आपको heaviness, खटी डिकारें, आपके body जो acid बनाती ही ना, को छाती में या भारी भारी लगता था, वो सारी problem दूर हो जाएगी, trust me, इतना जादा effective है ये, आ को खाली पेट लेने को नहीं बोल रही हूं, आपको लेना ही इसको रात को सोने से पहले है, क्योंकि हमने खाना खाया होगा, हमारी body में ये heat पेदा नहीं करेगी, बल्कि एक positive heat पेदा करेगी, जो आपके fat को cut करेगी, साथ में, जिसको cold cough की problem रहती है, चाती में बहुत congestion र फिर देखेगा आपके body में, जो digestion है, वो कितना अच्छा हो जाएगा और आपका fat बिल्कुल cut off हो जाएगा, तो चलिए, अब इसको पी लेते हैं, झाल झाल करेगी, झाल झाल करेगी, बल्किए, जो जो खुझ सबसे कीधिशसा चाती है, थाधकी अच्छा हो जड़ हुत खिर आपके path बिल्कुल